Hello friends, Tech Tridib पर आप सबका स्वागत है। सो, आप अगर 12000 के अंदर एक best smartphone बाई करना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो, क्योंकि यहाँ पर मैं टॉप फोर best smartphone के बारे में बात करने वाला हूँ जो कि आता है 12000 के अंदर। सो, सभी डिवाइसेस के बारे में जानने से पहले आप अगर चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना। सो ट्वेल्व थाउजेंड के अंदर यहाँ पर जो पहला डिवाइस है ये है Realme C twenty five Y। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस चल रहा है eleven thousand seven hundred and eighty nine rupees. So ये device four G network and six point five inch का big I P S L C D display के साथ आता है एंड इसके फ्रंट साइड पे glass protection and plastic back and frame देखने को मिलता है। सो अब बात करता हूँ इसके प्रोसेसर के बारे में, तो ये डिवाइस पार्ट बाई है Unisoc T six one zero processor के साथ। सो इस प्राइस रेंज के अंदर ये प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है एंड इस पर आप gaming भी कर सकते हो। इसी के साथ फोर जी बी का RAM and one twenty eight G B का स्टोरेज दिया गया है एंड ये रन करता है Android eleven and Realme U I R के साथ। एंड इसका जो कैमरा है यहाँ पर बढ़िया कैमरा दिया गया है fifty M P plus two M P and two M P and इस कैमरा से आप ten eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। इसी के साथ इसके फ्रंट साइड पे एट एम पी का कैमरा देखने को मिलता है एंड इससे आप seven twenty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और ये device five thousand M H battery and eighteen watt fast charging के साथ आता है and micro U S B two point zero charging port and rear mounted fingerprint sensor दिया गया है। तो इसे आप अगर बाई करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक है, वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हो। सो ट्वेल्व थाउजेंड के अंदर यहाँ पर जो नेक्स्ट डिवाइस है ये है पोको एम थ्री। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस चल रहा है eleven thousand four hundred and ninety nine rupees. So ये device four G network and six point five three inch का big I P S L C D display के साथ आता है और इसके फ्रंट साइड पे गोरिल्ला ग्लास थ्री का protection and plastic back and frame देखने को मिलता है। सो इसका मैं अगर प्रोसेसर की बात करूँ तो ये डिवाइस पार्ट बाई है स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू प्रोसेसर के साथ, जो कि एक क्वालकॉम का इलेवन नैनोमीटर टेक्नोलॉजी बेस्ड काफ़ी अच्छा gaming प्रोसेसर भी है। इसी के साथ सिक्स जी बी का RAM and sixty four G B का स्टोरेज दिया गया है एंड ये रन करता है Android ten and M I U I twelve के साथ। सो इसका मैं अगर कैमरा की बात करूँ तो यहाँ पर ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है forty eight M P plus two M P and two M P and इस कैमरा से आप ten eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और इसके फ्रंट साइड पे एट एम पी का कैमरा दिया गया है एंड इससे भी आप ten eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। इसी के साथ ये device six thousand M H battery and eighteen watt fast charging के साथ आता है और U S B type C two point zero charging port and phone के साइड पे फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है।
सो 12000 के अंदर यहाँ पर जो नेक्स्ट smartphone है ये है सैमसंग गैलेक्सी एफ ट्वेल्व। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस चल रहा है eleven thousand nine hundred and seventy rupees. So ये device four G network and six point five inch का big P L S I P S display के साथ आता है एंड इसका जो डिस्प्ले रिफ्रेश रेट है ये है नाइन्टी हर्ट्ज। तो इसका जो डिस्प्ले पिक्चर क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है। इसी के साथ इसके फ्रंट साइड पे गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन दिया गया है। सो अब बात करता हूँ इसके प्रोसेसर के बारे में। तो ये डिवाइस पार्ट बाई है एक्सिनोस 850 प्रोसेसर के साथ। ये सैमसंग का 8 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी बेस्ड काफ़ी पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर भी है। इसी के साथ फोर जी बी का RAM and sixty four G B का स्टोरेज दिया गया है एंड ये रन करता है Android 11 and one U I three point one O S के साथ। सो अब बात करता हूँ इसके कैमरा के बारे में। तो इसका जो मेन कैमरा है यहाँ पर क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है forty eight M P plus five M P and two M P and two M P और इसके फ्रंट साइड पे एट एम पी का कैमरा दिया गया है एंड दोनों कैमरे से ही आप ten eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। इसी के साथ ये device six thousand M H battery and fifteen watt fast charging के साथ आता है और U S B type C two point zero charging port and phone के साइड पे फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। सो 12000 के अंदर यहाँ पर जो नेक्स्ट smartphone है ये है इन्फिनिक्स हॉट इलेवन एस। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस चल रहा है eleven thousand nine hundred and ninety nine rupees. So ये device four G network and six point seven eight inch का big I P S L C D display के साथ आता है एंड इसका जो डिस्प्ले रिफ्रेश रेट है ये है नाइन्टी हर्ट्ज और डिवाइस के फ्रंट साइड पे glass protection and plastic back and frame दिया गया है। सो इसका मैं अगर प्रोसेसर की बात करूँ तो ये डिवाइस पार्ट बाई है MediaTek Helio G eighty eight processor के साथ, जो कि एक मीडियाटेक का 12 nanometer technology based gaming series का प्रोसेसर है। इसी के साथ फोर जी बी का RAM and one twenty eight G B का स्टोरेज दिया गया है एंड ये रन करता है Android 11 and X O S seven point six के साथ। सो अब बात करता हूँ इसके कैमरे के बारे में। तो इसका जो मेन कैमरा है यहाँ पर ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है fifty M P plus two M P and A I camera और इसके फ्रंट साइड पे एट एम पी का कैमरा दिया गया है एंड दोनों कैमरा से ही आप fourteen forty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। इसी के साथ ये device five thousand M H battery and U S B type C two point zero charging port के साथ आता है। सो फ्रेंड्स, इनमें से कौन सा डिवाइस आपका अच्छा लगा कमेंट में जरूर बताना एंड ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना।